तो सर जो भी क्लास खाले होती है उसी में जाके बच्चों की स्टडे करवाने लग जाते और प्राइमरी जो वींग है वहांपे तो जाके सर इतने फूस होते थे कि बच्चों को लगता ही निए था ये स्कूल के हैड मास्टर हैं और बच्चे सर का हाथ पकड़ के सर मेरी कलास में चलो मेरी कलास में चलो और कुछ बच्चे तो सर को देखते ही सर के पास दोड़े दोड़े आते हो और ओफीस में बच्चों को यह नहीं पता था कि भी यह ओफीस है और सर के ओफीस में पूछ के जाना होता है अपने बुक् जार भी ये लड़की सर के लिए वेक्त करेगी गीता सर्व से मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि छोटी नई बच्ची का ये उपहार सवीकार करें और दो लाई ने फिर ये लड़की बार में बोलेगी इस लड़की ने एक बहुत ही अच्छी एक कविता प्यार की है तो ये बढ़ी बहादूर बच्ची है इस्कूल की और बहुत ही इंटेलिजेंट लड़की है तो ये अपड़ी कविता सुनाएगी जाज आपक जी, वै आपका प्रिवार, वै गुरुजन, छोटी वै बड़ी बहनो मैं मेरा नाम गीता है, मैं जोटी कख्षा में पढ़ती हूँ आज हमारे हैड से रिटायर हो रहे है मैं भी अपनी कख्षा की तरफ से कुछ बाना लेकर आई हूँ मुझे आज़ा है कि आप मेरी बाना की गदर करेंगे खिलता हुआ गुलाब थे आप, हमारे अधियारे जीवन में ज्यान का दिपक थे आप हम सब बच्चे धेनादान, बढ़ने में नहीं था ध्यान हमारी भूलों को माप करके दे ज्यावित्या का दान अपनी अन्मार शिक्षा को खेल खेल में हमें सिखाया सिस्कारों के पाट हमें पढ़ाया, सही गलत का ग्यान कराया हमारे निरासमन में आतम विश्वास जगा दिया मंजीत तक पहुँचने का रास्ता हमें दिखा दिया हैट सर हमारे आंगण को छोड़ कर जा रहे हो आप जीवन में सदा खूसरो यही है हमारी परभू से आप क्योंकि हम जानते हैं कि उन हैंड मस्टर सर हम जासे छोटे बच्चों को पढ़ाता है यह फूपी तो सिरफ आप में ही जी हमारे खयाल में आप जैसा प्रतिबा का दनी सायदी कोई हो याद आएगा हमें वो आपका पढ़ाना, हसाना, सिखाना और धमकाना याद आएगा हमें वो आपका हमारा छोटा सा हाथ पकड़ कर कक्षा में ले जटा कहना याद आएगा हमें वो आपका प्यार से सीर पर हाथ सहलाना याद आएगा अपने वो आपका मंद मंद बुश्कराना यह सोच कर हम सहन जाएंगे जब आप हमें विजले में नहीं पाएंगे गल्टी से आपको दफ्कर में बुलाने जाएंगे पर आपकी कुर्शी को हम खाली पाएंगे फिर उदा समझ से वापस पक्षा में लोट जाएंगे फिर हमें एहसास होगा कि आपको अपने प्रिवार में गूल मिल गए हो साइद आप अब हमें मिल पाएं अंत में मैं अपने नने नने हाँ जोड़कर भगवान ते यही प्रातना करती हूँ कि आप से राफुस रहें और स्वस्थ रहें और आपके प्रिवार में यूँ ही खुष्णिया बनी रहें हमारी उमर भी भगवान आपको लगाए धन्यवाद हसकर जीना दस्तर नहयाते यही तो सबसे बड़ा कस्तु रह जिहन्दगी का